नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है जोधपुर बीकानेर जिले की बड़ी खबरें। अपने ही आश्रम की नाबालिग छात्रा से दुष्कर्म के आरोप में जोधपुर जेल में आजीवन कारावास की सजा काट रहे आसाराम की जांच रिपोर्ट सामान्य आई है। डॉक्टरों ने उन्हें आराम करने की सलाह दी है। हृदय रोग विशेषज्ञ डॉक्टर संजीव सांघवी ने बताया कि वे स्वस्थ हैं और खा पी रहे हैं। एक दो दिन में अस्पताल से उन्हें डिस्चार्ज कर दिया जाएगा। आसाराम की तबीयत बिगड़ने की सूचना के बाद उनके समर्थकों की जोधपुर के एमडीएम अस्पताल में भीड़ हो गई। यहां काफी संख्या में समर्थक आ गए हैं। ऐसे में अस्पताल के बाहर पुलिस ने सुरक्षा के कड़े बंदोबस्त किए हैं। पुलिस ने समर्थकों को नियंत्रण में रखा हुआ है। पुलिस ने किसी भी संदिग्ध को अस्पताल में प्रवेश पर पाबंदी लगा दी है। अस्पताल पुलिस छावनी सा प्रतीत होने लगा है। स्वच्छ बीकाणा स्वस्थ बीकाणा अभियान के तहत बुधवार को प्रशासनिक अधिकारियों ने गोकुल सर्किल क्षेत्र में स्वच्छता कैंपेन का नेतृत्व किया। इस दौरान प्रशिक्षु आईएएस कनिष्क कटारिया, अतिरिक्त जिला कलेक्टर नगर अरुण प्रकाश शर्मा, नगर निगम आयुक्त ए एच गौरी, उपायुक्त पंकज शर्मा, अभियान प्रभारी राजेंद्र जोशी, पार्षद विजय सिंह, प्रतीक स्वामी, पूर्व पार्षद नरेश जोशी सहित नगर निगम और नगर विकास न्यास के अधिकारी संसाधनों सहित मौजूद रहे। अधिकारियों ने दुकानदारों और स्थानीय नागरिकों को स्वच्छता बनाए रखने में सहयोग का आह्वान किया। आज एक हैंडीक्राफ्ट फैक्ट्री में बॉयलर से निकली चिंगारी से आग लग गई। सूचना पर आधा दर्जन दमकलें मौके पर पहुंची और आग पर काबू पाया। Chief fire officer Jai Singh Chauhan के अनुसार समय पर पहुंची दमकलों ने आग को जल्द ही काबू में ले लिया। इससे बड़ा नुकसान होने से बच गया। बीकानेर में एक महीने पहले मरुधरा ग्रामीण बैंक में लूट का राज अभी खुला ही नहीं है कि नोखा के जसरासर स्थित इसी बैंक की एक और शाखा में चोरी की कोशिश हुई। शुक्र है कि इस बार बैंक से नकदी ले जाने में चोर सफल नहीं हो सके। चूंकि वो खुद सीसीटीवी की नज़र में आ गए थे, इसलिए डीवीआर ही अपने साथ उखाड़ कर ले गए। ये घटना मंगलवार देर रात की है, जिसकी प्राथमिकी बुधवार दोपहर पुलिस में दर्ज करवाई गई। रॉन्ग साइड और तीन सवारी बिना हेलमेट दोपहिया वाहनों पर सवार लोगों के खिलाफ यातायात पुलिस ने जोधपुर में अभियान शुरू किया है। यातायात डीसीपी राजेश कुमार मीणा ने बताया कि शहर हो या बाहरी मार्ग, ज्यादातर सड़क हादसे गलत दिशा में वाहन चलाने या फिर दोपहिया वाहन पर दो से ज्यादा सवारी बैठने की वजह से भी होते हैं। ऐसे हादसों को कम किया जा सके, इसके लिए अभियान चलाया गया है। बीकानेर शहर के विभिन्न क्षेत्रों में नगर निगम की व्यावसायिक दुकानें हैं, जो वर्षों से किराए पर संचालित हो रही हैं। निगम अब इन अपने स्वामित्व वाली सभी व्यावसायिक दुकानों का सर्वे कर सूचीबद्ध करेगा। साथ ही वर्तमान परिप्रेक्ष्य में इन दुकानों का किराया निर्धारित कर ई रेंटल पोर्टल बनाकर ऑनलाइन आवंटन करेगा और किराया वसूली करेगा। निगम महापौर सुशीला कंवर ने निगम की बजट बैठक के दौरान इस संबंध में प्रस्ताव रखा। पेट्रोल और डीजल के दामों में बढ़ोतरी जारी है। सरकारी पेट्रोलियम कंपनियों ने जोधपुर में पेट्रोल में 26 और डीजल में 27 पैसों की बढ़ोतरी कर दी। इस बढ़ोतरी के बाद जोधपुर में पेट्रोल के दाम पचानवे रुपये सत्तासी पैसे प्रति लीटर और डीजल के दाम अट्ठासी रुपये बाईस पैसे प्रति लीटर हो गए हैं।
यातायात पुलिस द्वारा चलाया जा रहा राष्ट्रीय सड़क सुरक्षा माह का बुधवार को समापन हो गया। समापन समारोह महावीर पब्लिक स्कूल के सभागार में आयोजित किया गया। एडीसीपी नाथू सिंह ने बताया कि कार्यक्रम में उपस्थित सभी लोगों ने यातायात नियमों की पालना करने और करवाने की शपथ ली। कार्यक्रम में अधिकारियों, कर्मचारियों सहित कई संस्थाओं के प्रतिनिधियों को प्रशस्ति पत्र देकर सम्मानित किया गया। जोधपुर के संभागीय आयुक्त एवं जोधपुर विकास प्राधिकरण के अध्यक्ष डॉक्टर राजेश शर्मा की अध्यक्षता में प्राधिकरण की बैठक आयोजित की गई। जेडीए सचिव हरभान मीणा ने बताया कि बैठक में जोधपुर शहर के विकास को लेकर कई मुद्दों पर चर्चा की गई। डॉक्टर राजेश शर्मा ने अधिकारियों को विकास कार्यों को निर्धारित समय में पूरा करने के निर्देश दिए। सेंट्रल एकेडमी की जोधपुर की पावटा शाखा में वर्चुअल ग्रेजुएशन और ग्रैंड पेरेंट्स डे रंगारंग कार्यक्रम की प्रस्तुति के साथ मनाया गया। इस मौके पर कक्षा नर्सरी से प्रेप तक के बच्चों और उनके अभिभावकों ने उत्साह के साथ कार्यक्रमों में भाग लिया। बच्चों ने नृत्य, कविताएं एवं विभिन्न मनोरंजक कार्यक्रमों की प्रस्तुतियां दी। जोधपुर विकास प्राधिकरण आयुक्त कमर चौधरी के निर्देशानुसार अतिक्रमण निरोधक दस्ते द्वारा निरंतर अवैध अनाधिकृत निर्माणों एवं अतिक्रमणों पर सख्त कार्रवाई की जा रही है। दस्ते द्वारा लटियाल वाटिका से डीपीएस चौराहा तक सड़क सीमा के दोनों ओर सड़क भाग एवं फुटपाथ पर किए गए अतिक्रमणों को हटाया गया। राजस्थान हाईकोर्ट ने संक्रामक रोग संस्थान के नवीनीकरण के उद्देश्य से करवाए जा रहे कार्यों की मॉनिटरिंग के लिए गठित कमेटी के अतिरिक्त शपथ पत्र पर राज्य सरकार को दो सप्ताह में प्रत्युत्तर पेश करने के निर्देश दिए हैं। अगली सुनवाई 25 फरवरी को होगी। वरिष्ठ न्यायाधीश संगीत लोढ़ा तथा न्यायाधीश रामेश्वर व्यास की खंडपीठ में स्वप्रसंज्ञान लेते हुए सुनवाई शुरू की थी। जोधपुर जिला एवं सत्र न्यायालय संख्या चार की पीठासीन अधिकारी डॉक्टर मनोज जोशी ने नौ वर्ष पूर्व प्राणघातक हमला करने के चार आरोपियों के प्रति रियायत बरतने से इनकार करते हुए सजा सुनाई। न्यायालय ने प्रतापनगर के हुकम सिंह व लवजीत सिंह, हाउसिंग बोर्ड के मनोहर सिंह व शोभावतों की ढाणी के कालू सिंह को विभिन्न धाराओं में पांच वर्ष की सजा सुनाई। जोधपुर संभाग के जैसलमेर जिले में इन दिनों फिल्मी कलाकारों का जमावड़ा लगा हुआ है। मशहूर अभिनेत्री जैकलिन फर्नांडिस बुधवार दोपहर जैसलमेर पहुंची। वे अहमदाबाद होते हुए यहां पहुंची। जैकलिन जैसलमेर में इन दिनों चल रही फिल्म बच्चन पांडे की शूटिंग में हिस्सा लेने के लिए आई हैं। इसके अलावा प्रोड्यूसर एकता कपूर भी जैसलमेर आई हैं। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ। SBT News के और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।